सब्सक्राइब करें technical and smart India channel को और बेल आइकन को दबाएं मेरी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
सो हेलो दोस्तों। सो, दोस्तों आज का मेरा ये वीडियो बहुत ही रिकमेंडिंग वीडियो था। तो मैंने वोट किया था कुछ दिन पहले, वोटिंग की थी कि मैं किस टॉपिक पर वीडियो बनाऊं नेक्स्ट। तो आपके सबसे ज़्यादा वोट Cfop tutorial पे आए, वो भी full tutorial in one video. Okay, तो आज के इस वीडियो में मैं आपको फुल Cfop method बताने वाला हूं कि how to solve three by three Rubik's cube by Cfop method. तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, बहुत ही स्पेशल वीडियो है और इस वीडियो को देखने के बाद Cfop method से रिलेटेड सारे कंफ्यूजन आपके दूर हो जाएंगे। ओके, तो फुल ट्यूटोरियल है, थोड़ा सा बड़ा होगा लेकिन आपके सारे कंफ्यूजन दूर हो जाएंगे। और ये है Cfop tutorial का वर्जन 2.0। तो चलिए फिर शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो, क्योंकि वीडियो लंबा होने वाला है। सबसे पहले वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपको वीडियो पसंद आए और आपको अच्छे से समझ में आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना। चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर देना ताकि मेरे वीडियो तक आप सबसे पहले पहुंच जाएं। तो चलिए सीखते हैं three by three Rubik's cube को Cfop method से कैसे सॉल्व करते हैं। सो Cfop method का मतलब सबसे पहले मैं बता देता हूं कि Cfop method का मतलब क्या होता है। तो Cfop method का मतलब होता है cross, F two L, O L L, P L L. अब जैसे जैसे मैं एक स्टेप बढ़ता जाऊंगा आपको उसके मतलब बताता जाऊंगा। तो सबसे पहला स्टेप हमारा है क्रॉस। तो जैसे आप three by three Rubik's cube को बिगिनर मेथड से अगर आपको सॉल्व करना आता है तो ये बहुत ही स्पेशल वीडियो हो जाएगा आपके लिए और इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं होगी। लेकिन अगर आपको नहीं आता है तो आप इस वीडियो से भी क्रॉस बनाना सीख सकते हैं। ओके, तो बिगिनर मेथड और Cfop method के क्रॉस में कुछ डिफरेंसेस होते हैं जिनको अगर आपने पता लगा लिया तो आप Cfop method से क्रॉस जो बनाएंगे वो बिगिनर मेथड के क्रॉस से बहुत जल्दी बन पाएगा। ओके, तो मैं बताता हूं, सबसे पहले क्यूब को स्क्रैम्बल कर देता हूं और फिर हम सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। तो एक क्यूब हो चुका है स्क्रैम्बल और अब मैं बताता हूं कि कैसे क्रॉस बनाना है। ओके, सो सबसे पहली बात, Cfop method में क्रॉस बनाने से पहले आपको कलर्स का ऑर्डर याद रखना होगा। देखिए, अगर आप थोड़े से ज्यादा तेज सॉल्व करना चाहते हैं तो कलर्स का ऑर्डर आपको याद रखना होगा। कैसे कलर का ऑर्डर, कि अगर आपका व्हाइट कलर टॉप में है तो आप जैसे रेड कलर को हम फ्रंट में रखते हैं और व्हाइट को टॉप में, तो अगर व्हाइट कलर टॉप में है तो आपका कलर का सीक्वेंस क्या होगा, रेड, ब्लू, ऑरेंज, ग्रीन। ठीक है, रेड कलर के अपोजिट हमेशा ऑरेंज होता है, ग्रीन कलर के अपोजिट हमेशा ब्लू होता है। और अगर व्हाइट कलर टॉप में है तो रेड कलर हमेशा ब्लू कलर के लेफ्ट साइड होता है। ठीक है, ये बात बस आपको ध्यान रखनी है, बाकी सब आप सीख जाएंगे अगर आपने वीडियो देखा तो, प्रैक्टिस से ही सब आपको याद हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, Cfop method और बिगनर्स मेथड के क्रॉस में क्या डिफरेंस होता है कि बिगनर मेथड का क्रॉस तो आप जैसे अभी क्यूब को पकड़ा हुआ ऐसे बना सकते हैं, बट Cfop method का क्रॉस आपका बॉटम में बनता है, मतलब व्हाइट सेंटर आपको बॉटम में रखना है। अब आपको क्रॉस बनाना है।
तो सबसे पहला स्टेप, आप कोई सा भी चूज कर सकते हैं कलर। जैसे मैं ब्लू कलर से स्टार्ट करने की कोशिश करता हूं, तो ब्लू कलर के स्टार्ट करना है मुझे। तो जैसे ये वाला पीस मुझे कहां पर चाहिए, यहां पर टॉप वाली लेयर में मुझे चाहिए। अब मुझे ये भी देखना है कि यहां पर कोई पेयर पहले से ऑलरेडी अरेंज तो नहीं है। जैसे हमारा ये रेड वाला पीस जो है वो हमारा ऑलरेडी अरेंज्ड है, तो हम क्या करेंगे, इसको यहाँ पर ही रहने देंगे और अपना पोजीशन चेंज नहीं करेंगे। अब हमने जो सीक्वेंस याद किया था हम उसको याद करेंगे। कैसे, रेड के बाद कौन सा आएगा, ब्लू कलर। तो हमारा यहाँ पर कौन सा कलर लगेगा, ब्लू कलर। और हमारा ब्लू कलर है कहाँ पर, हमारा ब्लू कलर है यहाँ पर, ठीक है। तो इसको हमें कहाँ लाना है, रेड के बाद यहाँ पर लाना है। कैसे लाएंगे, बहुत सिंपल है। इसको एक बार टर्न करेंगे। अब ये हम सिंपली अगर ऊपर कर देंगे तो देखिए रेड ब्लू अरेंज हो गया। नेक्स्ट कलर हमारा कौन सा है, नेक्स्ट कलर है हमारा orange colour. So orange colour को अगर हमें करना है तो हम कैसे करेंगे, ऑरेंज कलर को सबसे पहले हम ढूंढेंगे कि वो कहां पर है। तो देखिए हमारा ऑरेंज कलर है यहां पर, और ये पीस आएगा कहां, रेड कलर के अपोजिट में। तो इसको हमें कहां लगाना है, इस वाले कलर को यहां पर। तो इतना तो आप प्रैक्टिस करने से जान जाएंगे। मेरे को लगता है कि मैक्सिमम लोग जो इस वीडियो को देख रहे हैं वो बिगिनर्स मेथड को उन वो आता होगा उनको बिगिनर्स मेथड। ओके, तो हमें क्या करना होगा, इसको इधर टर्न करेंगे तो ये वाला पीस हमें यहां लगाना है, तो सिंपली ऊपर टर्न कर देंगे। ये हो गया। ग्रीन हमारा कोइंसिडेंटली ऑलरेडी लगा हुआ था, पर आप इसे लगा सकते हैं। ओके, तो देखिए हमारा प्लस बन गया। बट हमें एक चीज ध्यान रखनी है कि हमारे जो सेंटर्स हैं सारे अलाइन होने चाहिए। तो रेड को रेड के साथ मैच करेंगे और बाकी सारे कलर्स ऑटोमेटिकली अरेंज हो जाएंगे, क्योंकि हमने स्टार्टिंग से ही एक सीक्वेंस बनाए रखा था प्लस बनाने के लिए। ठीक है, तो एक कंडीशन मैं और लेके बता देता हूं आपको प्लस बनाने की, जिससे आपकी सारी कंफ्यूजन दूर हो जाएंगी। कोई सी भी कंडीशन में आपका प्लस हो आप बना पाएंगे। तो देखिए अब की बार मैंने वापस इसको कर दिया है स्क्रैम्बल। अब ए, अब वापस वही स्टेप से हम अरेंज करेंगे। तो सबसे पहला कलर हमारा कौन सा था, रेड कलर। कैसे अरेंज करना है रेड कलर को, ये यहां पर है तो हम इसे साइड करके इसका ये वाला ऊपर ले आएंगे, बट नहीं लाना है। क्यों नहीं लाना है, क्योंकि देखिए हमारा ऑरेंज भी साथ साथ अरेंज हो गया है, तो हम इसे नहीं बिगाड़ेंगे। हम क्या करेंगे, रेड के अपोजिट कलर कौन सा होता है, ऑरेंज। तो ऑरेंज को सबसे पहले इसी के अपोजिट फेस में ले आएंगे। अब हम रेड को ऊपर करेंगे तो रेड के अपोजिट ऑरेंज सेट हो जाएगा। सेट हो गया। अब आपको कौन सा कलर करना है, ब्लू कलर। तो देखिए हमारे ये दो पीसेस जो हैं वो बिल्कुल करेक्टली सेट हो गए हैं, करेक्टली सेट हो गए हैं। अब हम क्या करेंगे, ग्रीन कलर को नीचे करेंगे, नीचे किया। अब रेड कलर के इस तरफ आता है हमारा ग्रीन कलर, तो हम कैसे इसे अरेंज करेंगे, हम इसको इधर टर्न करके अगर हम इसे ऊपर करेंगे तो देखिए रेड कलर के लेफ्ट साइड में कौन सा कलर आ गया, ग्रीन कलर। लास्ट कलर हमारा बचता है ब्लू कलर, तो इसको सिंपली कैसे अरेंज करेंगे, इसको यहां लगाएंगे, पूरे सेक्शन को खिसका देंगे, यहां पर खाली जगह बन गई इसके लिए, और इसको अरेंज कर देंगे। तो देख सकते हैं हमारा प्लस जो है सक्सेसफुली बन गया। बहुत सारी कंडीशंस होती हैं इसमें, बट प्लस को आप इंट्यूटिवली बिल्कुल बना सकते हैं बिना किसी से सीखे।
सबसे इजी पार्ट होता है प्लस बनाना। ओके, तो प्लस वाला स्टेप हो गया हमारा। क्रॉस इसे ही बोलते हैं। तो Cfop method का सी था क्रॉस, जो कि कंप्लीट हो चुका है। First step complete. Second step F two L. F two L का मतलब क्या होता है? एफ टू एल का मतलब होता है first two layers. First two layers. First two layers का मतलब क्या होता है? अब बिगिनर्स मेथड में हम क्या करते थे, फर्स्ट लेयर को पहले सॉल्व करते थे, देन हम सेकंड लेयर पे आते थे। बट Cfop method में हमारा क्या होता है, फर्स्ट लेयर और सेकंड लेयर दोनों एक साथ सॉल्व होती है। बात समझ में आ रही? एक साथ सॉल्व होती है। अब एक साथ कैसे सॉल्व होती है, ये वाला पहले मैं कॉन्सेप्ट बता देता हूं कि ये आया कैसे एक साथ सॉल्व होने का, तो वो मैं आपको बता देता हूं, बिगिनर्स मेथड से बताता हूं। तो देखिए हम इस कॉर्नर को यहां पर लगा देते हैं, सबसे पहले यहां पर लगा दिया। अब ये वाला पीस हमारा यहाँ पर एज पीस लगेगा। देखिए हम अब हम इसे जहां यहां पर लगाएंगे बिगिनर्स मेथड से, तो कैसे लगाएंगे, इसको ऊपर यहां पर ये। अब हम इसे सिंपली अरेंज करेंगे। तो ये जो पेयरिंग हुई है ना, ये Cfop method में हम पहले कर लेते हैं और डायरेक्टली फिर इन दोनों पीसेस को एक साथ अरेंज कर लेते हैं। बिगिनर मेथड का जो लास्ट पार्ट होता है, मतलब एफ टू एल हम जो कर रहे हैं Cfop method में, बिगिनर मेथड में सेकंड लेयर को हम बाद में सॉल्व करते हैं, Cfop method में दोनों लेयर को, फर्स्ट और सेकंड लेयर को एक साथ सॉल्व करते हैं। अब फर्स्ट और सेकंड लेयर को सॉल्व करने में इसमें कुछ कंडीशंस होती हैं, तो वो टोटल कंडीशन का नंबर है तीन। तीन कंडीशंस होती हैं, तीनों कंडीशन को आपने अच्छे से समझ लिया तो आपको पूरा क्यूब समझ में आ जाएगा सेकंड लेयर में। और ये बात ध्यान में रखता हूं, सबसे ज्यादा टाइम कंज्यूमिंग जो पार्ट होता है वो एफ टू एल का ही होता है। अगर आप 20 सेकंड में क्यूब को सॉल्व कर रहे हैं तो आपकी 12 से 13 सेकंड एफ टू एल में ही निकल जाएंगी। तो सबसे पहले हम एफ टू एल को अच्छे से समझेंगे, बिल्कुल क्लियर एकदम अच्छे से समझेंगे, ठीक है। तो क्यूब को कर देता हूं मैं स्क्रैम्बल, मतलब इसको कर देता हूं स्क्रैम्बल, प्लस हमारा ऑलरेडी बना हुआ है। अब है हमारी एक एक करके कंडीशन भी बताऊंगा और सीधे अरेंज करके भी दिखाऊंगा। तो पहली कंडीशन, पहली कंडीशन क्या है, हमें एक चीज ध्यान रखनी है कि जब भी एफ टू एल का हमें पेयर अरेंज करना होगा तो आपको देखना है कि जैसे ये वाला मैं एग्जाम्पल के थ्रू ये वाला पेयर बोलूंगा, कौन सा पेयर है ये, ब्लू ऑरेंज वाइट। कॉर्नर कौन सा होगा, ब्लू ऑरेंज वाइट वाला, मतलब यहां पर। और एज कौन सी होगी, ब्लू और ऑरेंज वाली। कौन सी एज होगी, ब्लू और ऑरेंज वाली। तो ये दोनों पीस हमें ढूंढने हैं। तो देखिए कॉर्नर पीस तो यहां पर है और एज पीस यहां पर है, तो ऐसे ही हमें इसे अरेंज करना है। मतलब एफ टू एल का पेयर आपका जब ही बन पाएगा जब दोनों पीसेस आपके आमने सामने होंगे।
ठीक है, आमने सामने का मतलब क्या है, देखिए तीन कंडीशंस मैंने जो बताई थी उनमें पहली कंडीशन ये है कि आपका जो व्हाइट कलर है वो आपके इस वाली लेयर में हो, मतलब लास्ट लेयर में हो, और ऊपर आपका कोई कलर हो। कौन सा कलर है? ऑरेंज कलर। ये बात हो गई हमारी पहली कंडीशन की। अब आपको क्या करना है, जो ये वाला पीस है आपका जो अरेंज होगा उसको आपको हमेशा ध्यान रखना है कि वो पीस आपके सामने हो। मतलब व्हाइट कलर आपका अगर लास्ट लेयर में है, जैसे यहां पर भी हो सकता है, यहां पर भी हो सकता है, ठीक है। तो अगर व्हाइट कलर यहां पर है तो ये वाला पीस कहां पर होगा आपका, यहां पर, इसके इस तरफ सामने, ताकि हम ऐसे अरेंज करके इसे लगा पाए। तो अगर व्हाइट कलर हमारा लेफ्ट साइड में है तो ये हमारा पीस सामने होगा, और अगर ये वाला व्हाइट कलर हमारा इस तरफ होता, इस तरफ होता, तो ये वाला पीस हमारा यहीं पर होता। अभी आपको कंफ्यूजन हो रही होगी, मैं अच्छे से बताता हूं आपको। तो अब देखिए हमारी पहली कंडीशन है कि व्हाइट कलर हमारा लास्ट लेयर में है और ऊपर वाला कलर है ऑरेंज, ऑरेंज है। अब सबसे पहले हम इसको सामने लेकर आएंगे। कैसे सामने लेकर आ सकते हैं हम इसे, बहुत ईजी स्टेप है। कैसे सामने ला सकते हैं, इसको हम नीचे कर देंगे और इस वाली लेयर को घुमाकर इसके सामने ले आए, सामने ले आए। पहली कंडीशन कौन सी आई अब आपके पास, कि ऊपर के दोनों कलर आपके सेम है, ऑरेंज और ऑरेंज। जिन कॉर्नर और एज पीस को आपको पेयर करना है उनके दोनों पीसेस ऊपर के सेम है, सेम कलर के हैं, ऑरेंज और ऑरेंज। अब इनको कैसे अरेंज करना है, बहुत इजी है। आपको क्या करना होगा कि जो आपका कॉर्नर लगना है यहां पर, तो उस लेयर में आपको लेके आना है। ये वाला कॉर्नर यहां पर लगना है तो उसके जस्ट सामने ले आए, और ये वाला एज पीस इसके सामने तो ऑलरेडी हमने कर दिया है। अब क्या करना है, जो ये व्हाइट वाला पीस है इसको हम लेफ्ट साइड में रखेंगे, इसको नीचे करेंगे, नीचे कर दिया। अब आप इसे दो बार घुमा दीजिए, एक बार, दो बार, दो बार घुमा दिया। अब आप इसे वापस जो नीचे किया था उसे ऊपर कर दीजिए। तो देखिए हमारा ये पेयर हो गया। अब पेयर को लगाना हम जानते ही हैं कैसे लगाएंगे। इधर दो ब्लॉक्स हैं, इसको लगाएंगे, ऊपर करेंगे इस वाली लेयर को, इसको लगाएंगे और ये हो गया। तो देखिए हमारा दोनों लेयर एक साथ हुई। अब इसकी एक मिरर सिचुएशन भी आती है, वो भी मैं आपको बताता हूं क्रिएट करके। तो देखिए मिरर सिचुएशन का मतलब क्या है, पहले हमारा व्हाइट पीस कहां पर था, लेफ्ट साइड में। अब की बार हमारा व्हाइट पीस राइट साइड में है और ये वाला पीस हमें कहां पर लाना है, पहले के स्टेप की तरह जहां पर ये पीस लगना है उस मतलब जो पीस कॉर्नर है उसके सामने। तो हम इसको सबसे पहले सामने ले आएंगे। कैसे ले आएंगे, वही स्टेप, इसको नीचे करेंगे, सामने लेकर आएंगे, वापस इसे ऊपर कर देंगे, ऊपर कर दिया। अब देखिए मिरर कंडीशन क्या थी, पिछली बार हमारा उल्टा करना था, हमें इस तरफ था व्हाइट कलर, अब की बार इस तरफ है। वही चीज करनी है, जहां पर ये कॉर्नर और एज पीस लगने होंगे उसके सामने ले आए, यहां पर ले आए, नीचे करना है एक बार, दो बार, ऊपर करना है, पेयर वापस बन गया हमारा।
अब वापस हम इसे अरेंज करना जानते ही हैं, दो ब्लॉक्स इस साइड, इसको लगाएंगे और ये हो गया। ठीक है, अरेंज करना तो आप जानते ही होंगे कि हमारे जब पेयर हो गए तो हम क्या करेंगे, इस तरफ हमें करना है, देन दो ब्लॉक जिस साइड होते हैं हम उस साइड टर्न करते हैं। तो ये वाला इस साइड हमें टर्न करना है, इसको ऊपर करना है, इसको लगाया और ये हो गया। ओ-, ओके, अब हमारी आती है दूसरी कंडीशन। दूसरी कंडीशन ये होती है कि जो हमें पीस लगाना होगा, जैसे पहली कंडीशन हमारी कौन सी थी, दोनों कलर ऊपर के ऑरेंज और ऑरेंज यानी सेम थे। अब दूसरी कंडीशन में हमारे दोनों कलर डिफरेंट होते हैं, जैसे मैं अभी आपको क्रिएट करके दिखा देता हूं। तो देखिए हमारी दूसरी कंडीशन कौन सी होती है जो कि सबसे इजी कंडीशन लगती है मेरे को और सबसे ज्यादा हेल्प करती है। तो दूसरी कंडीशन हमारी ये होती है कि आपके दोनों कलर ऊपर के कौन डिफरेंट है। तो डिफरेंट कलर का मतलब क्या होता है कि आपके देखिए एक रेड है एक ब्लू है, ये दोनों पीसेस हमारे पेयर होने हैं और यही पीसेस हमारे ऊपर हैं। ठीक है, ये पीसेस हमें पेयर करने हैं, रेड ब्लू व्हाइट और ब्लू और रेड, ये दोनों ही पेयर करने हैं और ये दोनों हमारे पीसेस आमने सामने हमने रख दिए। आमने सामने रखना पिछले स्टेप की तरह आपको करना है बिल्कुल आसानी से कि आपके दोनों कलर भले ही सेम हो, कंडीशन जरूरी नहीं है वही आए, ये भी आ सकती है और एक तीसरी कंडीशन है वो भी आ सकती है। ठीक है, तो ये कंडीशन मुझे सबसे इजी लगती है, बहुत इजी कंडीशन है। क्या करना है, जैसे मान लीजिए आपका ये वाला पीस यहां पर होता तो सामने लाने का स्टेप तो बिल्कुल सेम है, इसको नीचे करते, इसको लगाते और इसको ऊपर, तो सामने लाने का स्टेप तो बिल्कुल सेम है। अब हमारा ये वाला कौन सी साइड है, राइट साइड, तो राइट साइड ही हमारे सामने आया। अब क्या करना है, ये पीस जहां पर लगना होगा उस लेयर में लेके आना है। मतलब कौन सा पीस है ये, रेड व्हाइट और ब्लू वाला, तो हम उसके ही सामने ले आए जहां पर ये लगेगा। अब इसमें क्या होता है, दोनों डिफरेंट कलर में आपको क्या करना होता है, बहुत ईजी है, इस लेयर को ऊपर करना है, ब्लू के साथ ब्लू मैच हो जाएगा, सेम कलर के साथ सेम कलर मैच हो जाएगा। इस लेयर को इधर करना है तो आपकी व्हाइट कलर व्हाइट कलर के साथ मैच हो जाएगा और इसे नीचे कर देना है, बस। तो देखिए हमारा ये अरेंज हो गया। अब मैं इसकी मिरर कंडीशन बताता हूं कि कभी-कभी जैसे अभी की साइड तो व्हाइट कलर राइट साइड था जैसे पिछली केस में था, अब हमारा होगा लेफ्ट साइड, तो वो भी क्रिएट करके बता देता हूं और आपको ये केस भी बिल्कुल अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो देखिए मिरर कंडीशन का मतलब क्या है, अब की बार हमारा व्हाइट साइड कौन सी साइड है, लेफ्ट साइड, और ये वाला पेयर हमारा होना है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहला स्टेप आमने सामने ले आएंगे, आमने सामने लाएंगे, कैसे लेके आएंगे, नीचे किया। अब देखिए आपको क्या ध्यान रखना है, सामने लाने में आपको हमेशा एक बात ध्यान रखनी है कि आपका जो पीछे आपने एज पीस और कॉर्नर पीस लगाया था वो ना बिगड़े। तो मान लीजिए, देखिए अभी तो ये बिगड़ा हुआ है, मान लीजिए ये बना हुआ है हमारा ऑरेंज और ब्लू हमारा लगा हुआ है, मान लेते हैं इसे। तो आपको क्या ध्यान रखना है, नीच, मतलब आमने सामने लाते टाइम हम जो नीचे करते थे उसको नीचे करते टाइम आपको ये ध्यान रखना है कि जो पेयर वाली एज है वो ना हिले। मतलब हम इसे नीचे कर रहे हैं तो देखिए हमारी ये वाली एज हिल रही है, तो हमें इसे नहीं करना है। तो कैसे कर सकते हैं इसे आमने सामने, एक ब्लॉक साइड करेंगे, अब यहां से वो स्टेप लगाएंगे। तो देखिए हम इसे नीचे कर रहे हैं तो ये वाली लेयर हिल रही है और इस लेयर में कोई भी एज पीस पेयर नहीं है। तो हम क्या करेंगे, आराम से इसे नीचे करेंगे, सामने करेंगे, ऊपर कर देंगे। ये हो गया। अब हम क्या करेंगे, वापस हमें जहां पर ये लगाना है वहीं पे करेंगे। कैसे करेंगे, कौन सा पीस है ये, रेड ब्लू व्हाइट का, तो उस साइड ले आएंगे, यहां पर ले आए। अब ये मिरर कंडीशन क्या है, कलर दोनों डिफरेंट है, बस हमें लगाने हैं। कैसे लगाएंगे, यहां पर क्या होता है, ऊपर किया, कलर के साथ कलर मैच, इस साइड करेंगे इस बार व्हाइट के साथ व्हाइट मैच और नीचे कर देंगे। तो देखिए हमारा दूसरा एज पीस जो है वो भी लग गया कॉर्नर के साथ। ये थी हमारी दूसरी कंडीशन। लास्ट कंडीशन, तीसरी कंडीशन जो कि मैं अभी क्रिएट करके बताता हूं, और आपको सबसे इजी कंडीशन, ये भी बहुत इजी है, बस फर्स्ट वाली कंडीशन में थोड़ी दिक्कत आती है, बाकी दोनों कंडीशन बहुत इजी है। तो तीसरी कंडीशन मैं क्रिएट करके दिखाता हूं। तो ये है हमारी तीसरी कंडीशन, जिसमें आपके जो पीसेस पेयर होने हैं उनमें से एक पीस तो आपका व्हाइट कलर है ऊपर। अब की बार आपका कौन सा कलर आया, अब की बार दोनों डिफरेंट कलर नहीं ऊपर आए, अब की बार हमारा व्हाइट कलर ऊपर आया। तो एक पीस तो हमारा व्हाइट ऊपर है और दूसरा पीस कोई से भी कलर का हो सकता है, ठीक है। अब ये वाली कंडीशन इसलिए इजी होती है क्योंकि इसमें आमने सामने हमें कुछ नहीं देखना होता, इसमें बस हमें एज पीस का ध्यान रखना होता है। अब देखिए हमें करना क्या है, तो एज पीस का हमें ध्यान रखना है। तो हमारा जो नीचे वाला एज पीस है, पेयर आप कहीं से भी कर सकते हैं, इसीलिए इस कंडीशन में आपको कुछ भी ध्यान रखने की जरूरत नहीं होती। तो हमारा नीचे वाला एज पीस कौन सा है, ऑरेंज। तो ऑरेंज को ऑरेंज सेंटर के साथ मैच करेंगे। मैच कर दिया, इस पे अभी ध्यान नहीं देना है, ये अपने आप अरेंज हो जाएगा। मैच कर दिया। अब ये ऑरेंज और ग्रीन वाला पीस कहाँ का है, यहाँ का, तो इसके दूसरी साइड घुमाएंगे, मतलब ये वाला पीस यहां पर लगना है बट हम इसके अपोजिट साइड घुमाएंगे। अपोजिट साइड घुमाया। अब जो व्हाइट वाला पीस था आपका उसको हम इसके सामने ले आएंगे। तो देखिए सामने लाते ही ये अरेंज हो गया, अरेंज हो गया। अब जिसे हमने नीचे किया था उसे हम वापस ऊपर कर देंगे, फ्रंट घुमाकर ऊपर कर दिया। अब ये देखिए पीस पेयर हो गया। अब हम इसे अरेंज करना जानते हैं, दो ब्लॉक्स इस साइड इस साइड कर दिया। एक बार और बता देता हूं आपको क्रिएट करके ताकि अच्छे से समझ में आ जाए आपको।
तो देखिए एक मिनट, हाँ देखिए वही पीस क्या करना है, आमने सामने की कोई जरूरत नहीं होती, हमें ये वाला पीस देखना है जो पेयर होना है, कौन से कलर का है, ग्रीन कलर, ग्रीन को सेंटर के साथ मैच करेंगे। ये वाला पीस कहां पर लगना है, लेफ्ट हैंड साइड। अगर राइट हैंड साइड लगना होता तो हम लेफ्ट साइड टर्न करते। अब की बार हमारा कहां लगना है, लेफ्ट साइड, तो हम राइट साइड टर्न करेंगे और इस वाले पीस को हम यहां पर ले आएंगे, सिंपली टर्न करके एक बार दो बार सामने ले आए, पेयर हो गया। वापस हम इसे ऊपर कर देंगे और इसे अरेंज कर देंगे। तो बस ये तीन ही कंडीशन होती है एफ टू एल में। ओके, तो मैं बाकी की पूरी लेयर बता देता हूं और एक चीज बता देता हूं कि आपको क्या बात ध्यान में रखनी है, ठीक है। तो अब देखिए आपको क्या बात ध्यान में रखनी है कि आ, एक मिनट, आपको मैं एकदम अच्छे से कंडीशन बता देता हूं। आप देखिए कभी-कभी क्या सिचुएशन आती है कि आपके दो पीसेस जो हैं पेयर होने हैं वो गलत पेयर होते हैं। मतलब जैसे देखिए हमारा ये दोनों पीसेस हैं, ये पेयर होने हैं बट ये गलत पेयर्ड हैं, तो हम इन्हें अलग कैसे करें। तो अलग करने के लिए सबसे इजी प्रोसेस क्या होता है, जहां पर ये वाला कॉर्नर पीस लगना होगा उसके सामने ले आना है। क्या करना है, आर यू टू बस, और इसको आर को नीचे कर देना है वापस। तो देखेंगे आप दोनों पीस अलग हो गए। अब इससे एक और चीज आपको पता चलेगी, ध्यान से देखिए। अब देखिए जैसे मैं इसको आमने सामने लाने का प्रोसेस करना था, तो मैंने जैसे पहले बताया था कि आपको आमने सामने लाते टाइम ये ट्राई करना है कि आपका जो पीछे वाला कॉर्नर और एज पीस का पेयर है वो ना बिगड़े। तो देखिए जब मैं इसे नीचे कर रहा हूं तो ये बिगड़ रहा है, तो हमें इसे नहीं लेना है, साइड करेंगे। अब मैं इसे नीचे कर रहा हूं तो ये देखिए हमारा ब्लैंक स्लॉट है, हम यहां से नीचे इसे कर सकते हैं, तो नीचे किया, इसको सामने ले आए। अब सामने लाने के बाद कोई प्रॉब्लम नहीं होती, तो इसे साम, सामने लाने के बाद आप सिंपली इसे अरेंज कर सकते हैं। दो डिफरेंट कलर वाली सिचुएशन थी। अब हमारा F two L part complete हो गया, फर्स्ट टू लेयर वाला पार्ट कंप्लीट हो गया। अब हमारा आता है थर्ड पार्ट। थर्ड पार्ट आता है OLL का। तो OLL क्या होता है, OLL का मतलब होता है orienting last layer. Orienting last layer. अब ओरिएंटिंग लास्ट लेयर का मतलब क्या होता है, तो देखिए हम बिगिनर मेथड में क्या करते थे, हम बिगिनर मेथड में सबसे पहले प्लस बनाते थे। जैसे हमने प्लस बना लिया, प्लस का प्रोसेस बिल्कुल सेम रहेगा जो बिगिनर मेथड में यूज होता था वही मेथड इसमें भी यूज होगा CFOP में। बट हम क्या करते थे बिगिनर मेथड में सबसे पहले एजेस को मैच करते थे। जैसे दो एडजेसेंट एजेस को मैच करने के बाद हम सारे एजेस को मैच करते थे, फिर कॉर्नर्स को सही लगाते थे, देन हम ये सब प्रोसेस करते थे। बट CFOP method में हमें OLL में क्या करना होगा, सबसे पहले प्लस बनाया और देन हमें क्या करना है, पूरे ऊपर जितना भी आपको सब कुछ दिख रहा है पूरे में येलो कलर बनाना है। मतलब जैसे हमें यहाँ पर ये कंडीशन आ रही है तो हमें सिंपली क्या करना है, इसमें ऊपर सारे में येलो कलर बनाना है। तो इसमें एल्गोरिदम लगेगी। अब इसमें सिर्फ एक सिंपल सी एल्गोरिदम लगती है जिससे सारी सिचुएशंस आपकी सॉल्व हो जाएंगी। तो वो एल्गोरिदम के बारे में बताऊंगा। सबसे पहले मैं लास्ट लेयर को स्क्रैम्बल कर देता हूं और फिर हम OLL का प्रोसेस स्टार्ट करते हैं।
तो देखिए लास्ट लेयर हमारी हो चुकी है स्क्रैम्बल। अब बिगिनर मेथड की तरह हमें प्लस बनाना है। तो प्लस बनाना अगर आपको नहीं आता है तो अब आप देख लीजिए, बिल्कुल अच्छे समझ में आ जाएगा। तो प्लस बनाने में हमारी कितनी कंडीशन होती है? तीन कंडीशन। पहली कंडीशन आपका डॉट है, दूसरी कंडीशन जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो दूसरी कंडीशन आएगी, दूसरी कंडीशन को सॉल्व करेंगे देन तीसरी आएगी, और उसके बाद हमारा प्लस बन जाएगा। तो पहली कंडीशन है हमारा डॉट। तो इस डॉट को आप क्यूब को आप कैसे भी होल्ड कर सकते हैं और इस एल्गोरिदम को आपको करना है F R U R prime U prime F prime. अब इस एल्गोरिदम को लगाने के बाद हमारा दूसरा केस आया। दूसरा केस कौन सा है? एल वाला, ये वाला केस आया। अब इसको आपको कैसे होल्ड करना है? दूसरा केस हमेशा ये होता है, बाकी चाहे आपके कोई से भी कॉर्नर पीस हो उनको ध्यान नहीं देना है, आपको सिर्फ एज पीस को ध्यान देना है। दूसरा पीस, दूसरा कंडीशन हमारी क्या आई? एल बन के। तो अब इसको आपको होल्ड कैसे करना है? एल्गोरिदम वही लगेगी, F R U R prime U prime F prime वाली। होल्ड कैसे करना है वो ध्यान दीजिए। तो होल्ड में आपको एक जो इसका कोना है वो आपके अपने सामने रखना है और दूसरा राइट साइड रखना है, और फिर से वही एल्गोरिदम करनी है, F R U R prime U prime F prime. तो अब हमारी तीसरी कंडीशन आई लाइन वाली। तो लाइन वाली कंडीशन में हमें क्या करना है? लाइन को हमें ऐसे रखना है कि एक साइड राइट साइड पॉइंट करे, एक साइड लेफ्ट साइड पॉइंट करे, जैसे अभी आपको वीडियो में दिख रहा है। और वही एल्गोरिदम करनी है, F R U R prime U prime F prime. तो हम देखिए हमारा जो प्लस है वो सक्सेसफुली बन गया, हमारा जो प्लस है वो बन गया। अब आपको करना है पूरा ऊपर येलो कलर लाना है। तो इसके लिए सिर्फ एक एल्गोरिदम यूज होगी। तो मैं एक एक करके सारी कंडीशंस आपको बताऊंगा कि OLL में कितनी कंडीशंस आती हैं। चार से पांच कंडीशन आएंगी जिनको आप अच्छे से उसी एल्गोरिदम से सॉल्व कर पाएंगे। ओके, तो मैं क्रिएट करके दिखा देता हूं। तो देखिए इसे कंडीशन वाइज ना लेके हम क्या करते हैं, पहली कंडीशन को नहीं लेते हैं हम, आपको मैं आपको सिर्फ एक चीज बताऊंगा, आप उसी को लेके हर चीज उस एल्गोरिदम को लगा के आप सारी कंडीशन सॉल्व कर लेंगे। तो पहली कंडीशन क्या है, आपको क्या करना है, हमेशा ये ध्यान रखना है कि आपका जो कोई भी एक येलो पीस है वो आपके राइट साइड फेस करे। जैसे हम देख सकते हैं यहाँ पर चार पीसेस हमें येलो के दिख रहे हैं, तो हम क्या करेंगे, एक एक पीस को लगा के देखेंगे। तो देखिए अगर हम इस पीस को अपने सामने लेकर आते हैं तो देखिए ये कौन सी साइड फेस कर रहा है, फ्रंट साइड। क्यूब को एक बार टर्न करेंगे, अब कौन सी साइड फेस कर रहा है, लेफ्ट साइड, नहीं हमें राइट साइड वाला चाहिए। तो अब ये वाला कॉर्नर हम देखते हैं, तो देखिए हमारा व्हाइट येलो कलर कौन सी तरफ फेस कर रहा है, राइट साइड।
ये वाला भी हमारा राइट साइड करेगा अगर हम इसको ऐसे होल्ड करेंगे। तो आपको कोई भी ऐसा पीस ढूंढना है जो आपके राइट साइड फेस करे, जैसे यहाँ पर अभी ये कर रहा है। अब एल्गोरिदम क्या है, राइट साइड फेस करने के बाद उस कॉर्नर को आपको फ्रंट में रखना है और राइट साइड आपका येलो फेस कर रहा है। अब एल्गोरिदम क्या है, R U R prime U R U two R prime. ये करने के बाद अब आपके पास सिचुएशन आई ये वाली कि आपका एक प्लस बन रहा है और आपका ये कॉर्नर यहां पर है। तो ये आपकी एक फाइनल सिचुएशन होती है। इसमें आप अगर दो बार या एक बार यही एल्गोरिदम लगाते हैं तो आपका पूरा ऊपर का कलर बन जाता है। तो आप देखिए हमारा कौन सा है, यहाँ पर ये वाली सिचुएशन आ चुकी है। अब हमें एल्गोरिदम कैसे लगानी है, जो ये कॉर्नर आपका सही पोजीशन पे है, मतलब येलो के साथ येलो मैच है, उसको आपको लेफ्ट साइड रखना है जैसे अभी वीडियो में दिख रहा है, और वापस वही एल्गोरिदम लगानी है, R U R prime U R U two R prime. तो देखिए हमारा येलो कलर बन गया। अब मैं एक दो तीन कंडीशन और बताता हूं ताकि आओ आपको और अच्छे से समझ में आ पाए। तो देखिए हमारी सबसे टिपिकल कंडीशन जिसे लोग समझते हैं वो ये वाली होती है कि आपका प्लस बना हुआ है और आपके दोनों कॉर्नर्स जो हैं वो आपके सही पोजीशन पे लगे हुए हैं, मतलब येलो के साथ येलो मैच है। आपको वही बात ध्यान रखनी है जो मैंने बताई थी कि आपको येलो को हमेशा अपने राइट साइड रखना है। तो इस पीस को राइट साइड में रख सकते हैं, नहीं रख सकते। इस पीस को रख सकते हैं, रख सकते हैं। तो इसको फ्रंट में रख के हम वो एल्गोरिदम करते हैं, R U R prime U R U two R prime. अब हमारे पास आई दूसरी कंडीशन। कौन सी कंडीशन आई? तो उस कंडीशन को सॉल्व करने के बाद अब हमारे पास कौन सी कंडीशन आई, दूसरी कंडीशन। तो दूसरी कंडीशन में भी हमें वही ध्यान रखना है बात को कि हमारा जो येलो पीस है वो राइट साइड रखना है और राइट साइड लगा के वही algorithm R U R prime U R U two R prime. तीसरी कंडीशन, देखिए आप एल्गोरिदम लगाते जाइए, एक टाइम ऐसा आएगा जब आपकी सारी कंडीशन सॉल्व हो जाएंगी और आपका पीस सॉल्व हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, वापस ये वाला पीस आपके राइट साइड आ रहा है, कोई सा भी रख सकते हैं, ये वाला भी रख सकते हैं, ये वाला भी रख सकते हैं। तो मैं ये रखता हूँ और लगाता हूँ R U R prime U prime R U two R prime. अब आपके पास फाइनल एक कंडीशन आ गई, इसको आप सॉल्व करेंगे तब आपके पास सही आ जाएगा। तो लास्ट में इसको राइट साइड रखा, वापस वही करी एल्गोरिदम। अब मैं तेज कर रहा हूं, आप देखिए बहुत बड़ा वो हो चुका है गेम कि आपका जहां से आपने शुरू किया था वहीं पर आ गए। इसीलिए ये कंडीशन टिपिकल होती है क्योंकि हम इसमें ना एक साइकिल चलती है। तो आपको अब की बार क्या ध्यान रखना है वो मैं आपको बताऊंगा, वही अब की बार वही चीज करते जाइए रिपीट। अब आपको क्या ध्यान रखना है, ये वाला पीस आपका कौन सी साइड है, राइट साइड, राइट साइड है, वापस वो एल्गोरिदम करते हैं। अब की बार ये कंडीशन आई। अब आपको पीस कौन सा रखना है, ये वाला रखेंगे राइट साइड में, वापस करेंगे। अब आपको क्या करना है, राइट साइड में अब की बार ये पीस रख के देखिए। पिछली बार हमने ये रख के दिखा, देखा था तो नहीं हुआ था, अब की बार ये रख के देखते हैं तो देखते हैं होता है क्या। तो देखिए इस पीस को रखने के बाद हमारा हो गया। तो आपको क्या ध्यान रखना है, जो पीस हमने पहले रखा था उसको नहीं रखना है, इस वाले को रखना है। तो अब हमारे क्या, मैंने बताया था कि लास्ट स्टेप में आपका ये शेप बन जाएगा। अब आपको क्या करना है, जो कलर बन गया उसको आपको अपने लेफ्ट साइड रखना है और वो वाली एल्गोरिदम एक बार करनी है। तो हमारा देखिए येलो कलर बन गया। बस इससे ज़्यादा कंडीशंस आपके पास नहीं आएंगी। बस आपको ध्यान में क्या रखना है कि जो आपका येलो कलर का कोई भी एक कॉर्नर पीस है वो आपके राइट साइड फेस करे और आपका क्यूब का जो येलो कलर है वो बन जाए। तो देखिए इससे हमारा थर्ड स्टेप जो कि ओ एल एल है वो कंप्लीट हो गया है। फाइनल स्टेप क्यूब का, जिसके बाद आपका पूरा क्यूब सॉल्व हो जाएगा, वो क्या है, पी एल एल। तो फोर्थ स्टेप है हमारा पी एल एल। पी एल एल का मतलब क्या होता है, permuting last layer. Permuting last layer का मतलब सिंपली कुछ हो, नहीं होता। आपको क्या करना है, जो आपके यहाँ पर ये पीस बिगड़े हुए हैं इनको सॉल्व करके आपको पूरा क्यूब सॉल्व करना है, इसीलिए ये लास्ट स्टेप है। ओके, तो अब परम्यूटिंग लास्ट लेयर हमें कैसे करनी है, ये दो स्टेप में होती है। सबसे पहले हमें कॉर्नर्स को अरेंज करना है, दूसरे स्टेप में हमें एजेस को अरेंज करना है। और पीएलएल इस पूरे क्यूब का सबसे इजी पार्ट है, क्रॉस से भी इजी पार्ट हमारा पीएलएल है, क्योंकि इसमें एल्गोरिदम्स इजी लगती हैं बहुत, और आपको एक क्यूब में सबसे इजी पार्ट इसलिए लगेगा क्योंकि सबसे कम टाइम यही कंज्यूम करता है। तो अब मैं बिना टाइम वेस्ट के पीएलएल के बारे में आपको बताता हूँ। तो पीएलएल में हमें कॉर्नर्स को सबसे पहले अरेंज करना है। तो उसके लिए हमें क्या देखना है कि आपको देखना है कि कॉर्नर्स की हेडलाइट आपको कहीं पे दिख रही है क्या। तो देखिए हमारे यहाँ पे ऑरेंज है और रेड है, इसको बोलते हैं हेडलाइट, इन दो पीसेस को। तो अगर आपके दो पीसेस कोई भी सेम कलर के हैं तो that means it is a headlight. तो देखिए ऑरेंज रेड हेडलाइट नहीं है, ग्रीन ऑरेंज हेडलाइट नहीं है, ब्लू ब्लू, तो ये है हमारी हेडलाइट। अब इस हेडलाइट को आपको क्या करना है, बैक में रख देना है। इसको हमें क्या करना है, हमें बैक में रख देना है। अब जो एल्गोरिदम आपकी स्क्रीन पे फ्लैश हो रही है आपको उसको लगाना है। क्या एल्गोरिदम है, R prime F R prime B two R F prime R prime B two R two. इस एल्गोरिदम को लगाने के बाद जितने भी आपके कॉर्नर्स हैं वो सारे अरेंज हो जाएंगे। बट अब आपको, आप सोच रहे होंगे कि अगर हमारे पास हेडलाइट ना हो, मैक्सिमम टाइम तो ये कंडीशन आती है कि हेडलाइट मिलती है, बट बहुत ही कम कंडीशन आती है कि हेडलाइट ना मिले। तो हेडलाइट ना मिलने पे हमें क्या करना है वो मैं बताता हूँ। एल्गोरिदम बिल्कुल सेम लगने वाली है, तो टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है।
तो देखिए हमारी कंडीशन क्या है, हेडलाइट अब की बार हमें कोई भी नहीं दिख रहा है। अब अगर आपको हेडलाइट कोई नहीं दिख रहा है मतलब आपके दोनों जो कलर्स हैं वो अपोजिट अपोजिट है, मतलब orange red, green blue, red orange, green blue, ठीक है। अब इसमें आपको कोई चीज ध्यान नहीं रखना है, आपको क्यूब को कैसे भी रैंडमली पकड़ना है और वही एल्गोरिदम कर देनी है, R prime F R prime B two R F prime R prime B two R two. तो अब आप क्या देखेंगे कि आपकी कोई भी एक हेडलाइट क्रिएट हो जाएगी। तो देखिए हमारी ग्रीन और ग्रीन की हेडलाइट क्रिएट हो गई। अब वही प्रोसेस करना है, बैक में रख के वही एल्गोरिदम कर देनी है और हमारे सारे कॉर्नर पीस सॉल्व हो जाएंगे। अब हमारा जो लास्ट स्टेप है जिसके बाद आपका क्यूब सॉल्व हो जाएगा वो है हमारे कॉर्नर्स पीस अरेंज हो गए। अब हमारे देखना है कि हमें एज पीस को अरेंज करना है। कौन से पीस को अरेंज करना है? एज पीस को। तो देखिए हमारे एज पीस को अरेंज करना है। अब इस एज पीस में आपकी दो कंडीशंस आ सकती हैं। आप सोच रहे होंगे कि यार एक कैसा मेथड है, इसमें कंडीशंस ही बहुत ज़्यादा आ रही हैं, बट कंडीशंस आपको याद रखने की कोई ज़रूरत नहीं है, अपने आप मेमोरेबल होती है। कंडीशंस क्या हैं कि कभी-कभी ऐसा होता है कि आपके तीन एज पीसेस अरेंज नहीं होते, जैसे ये वाली कंडीशन है, तीन एज पीस अरेंज नहीं है और पीछे आपका पूरा एक कलर बना हुआ है। कभी-कभी ये कंडीशन आती है कि आपके चारों ही एज पीस अरेंज नहीं होते। ओके, तो मैं दोनों कंडीशन बताऊंगा जिसके बाद आपका क्यूब सॉल्व हो जाएगा। तो देखिए पहली कंडीशन जिसमें आपका कोई भी एज पीस अरेंज नहीं है, कलर को मत देखिए, अब आपका कोई भी एज पीस अरेंज नहीं है, सिर्फ कॉर्नर्स अरेंज है। तो आपको क्या करना है, क्यूब को कैसे भी होल्ड करना है और एल्गोरिदम करनी है। कौन सी एल्गोरिदम? जो स्क्रीन पे ऊपर फ्लैश हो रही होगी उस एल्गोरिदम को करना है। क्या एल्गोरिदम है वो? R U prime R U R U R U prime R prime U prime R two. ठीक है, एल्गोरिदम थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड है बट आपको याद हो जाएगी प्रैक्टिस करने से। आपको क्या कंडीशन आई थी पहले कि कोई भी एज पीस करेक्ट नहीं था। अब इस एल्गोरिदम को लगाने के बाद आप देखेंगे कि आपका कोई एक कलर बन जाएगा। तो देखिए हमारा ब्लू कलर बन गया, मतलब ये वाली एज पीस हमारी करेक्ट हो गई। अब आपको कुछ नहीं करना है, जो कलर आपका बन गया उसको बैक में रखना है और ये एल्गोरिदम को एक बार और करना है, R U prime R U R U R U prime R prime U prime R two. तो देख सकते हैं हमारा three by three Rubik's cube CFOP method से सॉल्व हो चुका है। बट अब आपको एक चीज ध्यान रखनी है हमेशा कि जैसे हमने ये एल्गोरिदम आपको की थी ये वाली, तो हमारा एक बार में ही सॉल्व हो गया था। अब देखिए हमारा ब्लू कलर पीछे हमने रखा, तीनों ये पीस हैं। अब हम एक बार एल्गोरिदम करते हैं वही वाली, मैं एल्गोरिदम लगा देता हूँ। तो देखिए एक बार लगाने से हमारा क्यूब सॉल्व नहीं हुआ। अब हम दूसरी बार जब इसे लगाएंगे तो हमारा क्यूब सॉल्व हो जाएगा। तो वही एल्गोरिदम लगाते हैं दूसरी बार, तो देखिए हमारा क्यूब सॉल्व हो गया। तो I hope आपको पूरा Cfop method समझ में आ गया होगा और कोई भी डाउट नहीं आया होगा। अब भी अगर आपको डाउट आ रहा है तो प्रैक्टिस कीजिए, और फिर भी आपका रिजॉल्व नहीं हो पा रहा है तो कमेंट ज़रूर कीजिए, मैं आपको तुरंत आपका इसका आंसर दे दूंगा और सॉल्यूशन दे दूंगा कि आपको क्या गलती कर रहे हैं आप। ओके, तो आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। बहुत मेहनत से वीडियो बनाया तो यार लाइक ज़रूर कर देना, चैनल पे नए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर देना ताकि मेरे वीडियो तक आप सबसे पहले पहुंच जाएं। Okay friends, thank you for watching.